केरला एक करी केरला एक करी बनाने की विधी पहले हम गर्म पान में कुछ मसाड़े ड्राइ रोस्ट कर लेते हैं सौफ, धनिया, लौंग, काली मिर्च, डाल चीनी, इलाइची और खस-खस साथ में डालिया भी डाल सकते हैं हलका भून कर चूले पर से हटा कर थंडा होने के बार पाउडर बनाले अब इसी पैन में खोपरे का तेले डाले फिर लहसुल, अद्रक, तेज पत्ता डाल कर एक बार चला कर कडी पत्ता, हरी मिर्च और प्यास डाले साथ में थोड़ी हल्दी भी चलाते हुए नमक भी डाले प्यास जब थोड़ा नरम हो जाए इसमें पानी डाले अब धकन लगाकर एक उबाल आने दें अब आप इस जार में थोड़ा पानी डालकर एक बार चम्मत से मिलाकर इस पैन में डाल दें चाहे तो धकन लगाकर कुछ दें पकाकर टमाटर के पीसस डालें दुबारा धकन लगाकर दो मिनट और पकाएं जब आपके टमाटर पक्च आएं इसमें उबाले हुए अंडे भी डाल दें बस एक मिनट ही पकाना है आपको नीमो का रस डालकर उपर से हरा धनिया छड़कड़ें धकन लगाकर चूला बंद कर दें इसे आप दोसा आपम चावल या रोटी के साथ भी खा कर देखें झाल